Hello learners, so this is Ashish Kumar once again welcome you all to WsCube Cyber Security. Learners, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कुछ ऐसे top Linux terminal shortcuts जो कि आप लोगों के लिए जो ओवरऑल लिनक्स कमांड लाइन है उसको बहुत ही आसान बना देंगे। यानी सर हम कुछ शॉर्टकट्स की मदद से टर्मिनल को बहुत इजीली यूज ले पाएंगे, तो हमारा जो ओवरऑल कमांड लाइन को यूज लेने का हेडेक था या जो हमें एक्स्ट्रा एफर्ट्स डालने पड़ते थे वह बहुत आसान हो जाएंगे। तो बिना देरी करते हुए स्टार्ट करते हैं learners. And before starting I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए कुछ वैल्यू जरूर क्रिएट करेगा। और अगर इसी तरीके से आप WsCube Tech के साथ साइबर सिक्योरिटी फील्ड में कुछ असली वैल्यूज ऐड करना चाहते हैं और ज्वाइन करना चाहते हैं WsCube Tech के एथिकल हैकिंग बैच को, जिसमें आप प्रॉपर प्रैक्टिकल्स और डाउट सॉल्व कर सके अपने ट्रेनर से लाइव जूम क्लासेस के जरिए इंटरेक्ट करके। एंड इस दो मंथ्स के कोर्स में आप लोगों को मिलने वाली है काफी सारी चीजें, जैसे कि नाइनटीन टेस्ट, ट्वेल्व असाइनमेंट्स, तीन प्रोजेक्ट्स, एक केस स्टडी, कई सारे हैकिंग टूल्स और कोर्स कंप्लीशन सर्टिफिकेशन के साथ साथ हर एक प्रोजेक्ट के एंड में उसके नोट्स और उसकी चीट शीट, वो भी WsCube Tech की इंडिपेंडेंस डे सेल में एक प्रीमियम डिस्काउंट के साथ। एंड ये सारी चीजें इंडिपेंडेंस सेल में आप लोगों को मिल रही है केवल thirteen thousand nine hundred ninety nine में। सो लर्नर्स, अगर आप लोग एक बेस्ट टाइम स्लॉट में अपनी सीट्स बुक करना चाहते हैं, because हमारे पास वहाँ पे काफी कम सीट्स अवेलेबल है, सो नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट में आप लोगों को एक लिंक मिलेगा जिस पर क्लिक करके आप अभी बुक कर सकते हैं अपनी seat. So learners, don't waste your time, just grab this opportunity now. See you in classes. तो यहाँ पे हमारे सामने एक टर्मिनल ओपन है और अगर इस टर्मिनल पे मैं एल एस जैसा बेसिक सा कमांड लिखता हूँ तो मुझे इस करंट लोकेशन में लिखे हुए सभी फाइल फोल्डर्स दिखा देता है। अब सर हमें अक्सर क्या करना होता है, सर हमें किसी फोल्डर में अगर जाना है तो वहां पे हम लिखते हैं C D change directory space उस फोल्डर का नाम। अगर इस फोल्डर का नाम मैंने कुछ इस तरीके से लिख दिया तो अभी मैं इस फोल्डर में नहीं जा पाऊंगा। और क्यों नहीं जा पाएंगे सर? Because यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखें तो इसका जो पहला लेटर है वो कैपिटल है और आपने जो यहाँ पे वर्ड लिखा है, आपने यहाँ पे जो फोल्डर का नाम लिखा है वो एग्जैक्ट मैच नहीं कर रहा है, because ये केस सेंसिटिव है। अगर मैं एंटर प्रेस करता हूँ तो ये कहेगा कि सर यहाँ पे इस नाम की कोई भी डायरेक्टरी यानी कोई भी फोल्डर नहीं है। तो अब हम यहाँ क्या कर सकते हैं सर, या तो हम वापस से नेम लिखें, और कई बार कुछ फोल्डर्स और फाइल्स के नाम इतने बड़े होते हैं कि उन्हें लिखने में हमारे काफ़ी टाइम और एनर्जी यूटिलाइज होती है, तो उसे बचाने के लिए हम कोई शॉर्टकट यूज़ लेना चाहेंगे। तो यहाँ पे हमारे जो बहुत काम आता है और यही नहीं कई जगहों पे हमारे काम आएगा, वो है हमारा tab button. Sir tab terminal में एक ऐसा शॉर्टकट है जो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल साबित होता है अलग अलग जगहों पे। फॉर एग्जाम्पल हमने यहाँ पे लिखा C D space D O W. अब हमें आगे की स्पेलिंग नहीं पता है, हम पूरी नहीं लिखना चाहते, हम अपना एनर्जी और टाइम बचाना चाहते हैं, तो हम केवल टैब बटन प्रेस करेंगे, because इन सारे फोल्डर्स में कोई भी ऐसा फोल्डर नहीं है जिसके स्टार्टिंग में डी ओ डब्ल्यू लिखा हुआ है, तो हमने इस फोल्डर को यूनिकली डिफाइन तो कर ही दिया है। एंटर प्रेस करते ही आप देखते हैं इसका नाम ऑटोमेटिकली फिल हो जाएगा। एंटर प्रेस करेंगे, हम इस फोल्डर में पहुंच चुके हैं। अब सर इसके अलावा अगर हमें एक फोल्डर बैक आना है तो हम क्या करेंगे, तो हम दूसरा शॉर्टकट यूज लेंगे which is C D space dot dot. Enter press करेंगे, हम एक फोल्डर बैक आ जाएंगे।
सर हमें टैब बटन की मदद से कोई भी नेम को, कोई भी सजेशन को हम ऑटो फिल कर सकते हैं, ये इसका काम है। अब इतना ही नहीं, हमें यहाँ पे एक और जगह काम आता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आज मैं कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना चाहता हूँ जो मेरी मशीन में इंस्टॉल नहीं है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हमारी मशीन में गेडिट नाम का कोई टूल इंस्टॉल नहीं है, लेकिन सर मैं यहाँ पे मान लेता हूँ कि मुझे इसका नाम याद नहीं है, ऑल्दो हम एक एग्जाम्पल के तौर पर ऐसा मान रहे हैं। तो अगर मैं यहाँ पे जी ई डी तक लिखता हूँ और आगे का मुझे नाम याद नहीं है और मैं टैब बटन प्रेस करता हूँ तो इस नाम के जितने भी टूल्स इस टर्मिनल के पास अवेलेबल है, हमारे ए पी टी के पास अवेलेबल है, ये हमें दिखा देगा। तो मैंने यहाँ टैब बटन प्रेस करा, आप देख सकते हैं नेम ऑटोफिल हो गया। अगर इसके मल्टीपल वर्जन होते और भी मल्टीपल टूल्स होते तो ये मुझे उन टूल्स की लिस्ट बता देता। कई बार ऐसा भी होता है सर कि आपके टूल के आगे भी उनके कुछ वर्जन होते हैं, तो अगर मैं एक और टैब बटन प्रेस करता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे मुझे दिखा रहा है गेडिट से जुड़े हुए बाकी tools, gedit common, gedit D E V, है ना, लेटेक्स प्लगइन। तो इस तरीके से हमें काफी कंटेंट यहाँ देखने को मिल सकता है। ये सारे अलग अलग टूल्स है। फिलहाल हमें केवल गेडिट चाहिए, तो अब हम एंटर प्रेस कर देंगे और या फिर हम क्यू बटन प्रेस कर देंगे क्विट करने के लिए, गेडिट की स्पेलिंग करेक्ट करेंगे और एंटर प्रेस कर देंगे। सर ये कह रहा है कि अभी आपके पास रूट परमिशंस नहीं है और बिना रूट परमिशंस के आप इस ऑपरेशन को परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। तो हमने यहाँ सूडो एसयू के जरिए रूट परमिशन ले ली एंड फिर से सेम कमांड एग्जीक्यूट करा। लेकिन सर यहाँ पे अब हमें एक और सपोर्ट मिल सकता है कि आपने रिसेंटली अगर कोई कमांड रन करा है और आप उसे फिर से नहीं लिखना चाहते हैं पूरा, और आप देखेंगे कि जब आप थोड़ा बहुत भी उसके बारे में लिख रहे हैं तो ये आपको उसके बारे में ऑटो सजेशन दे रहा है, आपको बता रहा है कि क्या आप यही कमांड लिखना चाह रहे हैं क्या, क्योंकि कुछ देर पहले आपने ये कमांड रन करा होगा। आप देख सकते हैं ये थोड़ा थोड़ा लेस हाईलाइटेड वे में आपके सामने अपडेट लिखा हुआ है। तो अगर हम इसे यूज लेना चाहते हैं बिना पूरा टाइप करे, तो यहाँ पे हमारे पास जो एरो कीज है, हमारे कीबोर्ड में जो एरो कीज होते हैं up down right and left, वहां पे अगर आप राइट वाले एरो की को प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे ये नेम जो है ये फिल हो जाएगा, यानी इस ऑटो सजेशन को हम यूज ले सकते हैं। फिलहाल हमें ये नहीं चाहिए था, हमें चाहिए था एपीटी इंस्टॉल गेडिट, तो हमने यहाँ पे लिखा एपीटी इंस्टॉल जीईडी लिख के टैब बटन दबा दिया, नाम ऑटोफिल हो गया और एंटर प्रेस करा। तो सर यहाँ ये पूछ रहा है कि हम इंस्टॉल करना चाहेंगे, हमने वाई लिखा और इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो चुका है। एक बार फिर से इसे स्टार्ट कर देते हैं, परफेक्ट। कैपिटल वाई पूछा था तो हमने कैपिटल वाई लिखा और यहाँ पे इंस्टॉलेशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। सर अगर इस चलते हुए इंस्टॉलेशन में आपको कुछ काम आ जाए और इस चलते प्रोसेस को आपको रोकना हो तो आप कंट्रोल सी नाम के शॉर्टकट को यूज ले सकते हैं। यानी किसी भी रनिंग प्रोसेस को अगर आप बीच में रोकना चाहते हैं तो उसके लिए टर्मिनल बंद करने की जरूरत नहीं है, टास्क मैनेजर से प्रोसेस बंद करने की जरूरत नहीं है, आपको बस एक शॉर्टकट यूज लेना है which is control C. Control C यहाँ पे किसी भी एक्टिव टास्क को रोक सकता है, जैसे इसको इसने रोक दिया। और सर अगर हम फिर से सेम कमांड रन करेंगे तो जहां से प्रोसेस रुका था, जैसे कि छियासी परसेंट पे रुका था, तो इसी के आसपास से प्रोसेस वापस स्टार्ट हो जाएगा। एंटर प्रेस करा, वाई लिखा, एंटर प्रेस करा, आप देख सकते हैं बयासी, अठासी से स्टार्ट हुआ है ना।
तो ये सर कुछ शॉर्टकट्स हैं जो हमारी मदद कर रहे हैं फिलहाल। इसके अलावा हम कुछ और शॉर्टकट्स को यूज़ लेते हैं, जैसे कि सर डिस्प्ले पे अगर कई बार बहुत ज़्यादा कंटेंट आ जाता है, जैसा आप देख सकते हैं अभी इसने बहुत ज़्यादा डिस्प्ले को फिल कर दिया है और मैं चाहता हूँ मुझे थोड़ी क्लियर डिस्प्ले ताकि मैं थोड़ा फ्रेश वर्क स्टार्ट कर सकूँ, तो हम उसके लिए क्लियर कमांड यूज़ लेते थे। लेकिन उसका शॉर्टकट यह है कि अगर आप यहाँ पे कंट्रोल एल लिखते हैं तो आपकी डिस्प्ले ऑटो क्लियर हो जाएगी, यानी क्लियर कमांड का जो शॉर्टकट वर्जन है वो है कंट्रोल एल। सर हम अपने रूट यूजर से अगर बाहर आना चाहें तो कौन सा कमांड काम आएगा? तो उसके लिए हम नॉर्मली क्या करते थे, एग्जिट लिख के एंटर प्रेस करते थे। जब मैं ऐसा करूंगा तो मैं रूट यूजर से बाहर आ जाऊंगा गेस्ट यूजर में, और एक और बार एग्जिट करूंगा तो मैं टर्मिनल से ही बाहर आ जाऊंगा, यानी टर्मिनल बंद हो जाएगा। लेकिन क्या इसका कोई और भी शॉर्टकट है? तो एक बार हम फिर से रूट परमिशन देते हैं और इस बार हम यूज लेंगे कंट्रोल डी को, जो कि हमें इस रनिंग टर्मिनल से बाहर ला सकता है या फिर करंट यूजर से बाहर ला सकता है। वो कंट्रोल डी शॉर्टकट काम आता है। एग्जिट का रिप्लेसमेंट है, आप कह सकते हो एग्जिट का शॉर्टकट है कंट्रोल डी। Then sir इसके अलावा हमारे पास एरो कीज में अभी तो हमने केवल राइट वाले एरो की को यूज लिया है, जो up arrow key and down arrow key है वो हमारे क्या काम आएगा। तो अगर आप यहाँ पे देखें, मैं अपर एरो की अगर प्रेस करता हूँ तो ये मुझे मेरे रिसेंट कमांड्स दिखाता जाएगा, जो भी मैंने अभी अभी रन करे वो सारे रिसेंट कमांड्स मुझे यहाँ पे देखने को मिलेंगे। डाउन एरो की के जरिए मैं वापस लेटेस्ट कमांड्स की तरफ आ सकता हूँ, है ना। तो इस तरीके से मुझे सपोर्ट कर ताकि मुझे रिसेंटली लिखा हुआ कमांड बार बार ना लिखना पड़े, या तो ऑटो सजेशन के जरिए या मैं इस अपर एरो के जरिए हिस्ट्री के जो लास्ट कमांड्स हैं उनको कॉल कर सकता हूँ। इसके अलावा आप लोगों को एक और इंटरेस्टिंग शॉर्टकट बताता हूँ। लर्नर्स, कई बार क्या होता है हम किसी फोल्डर के बहुत अंदर चले जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने यहाँ पे लिखा C D download, enter press करा और इसके अंदर हमने देखा क्या क्या फोल्डर्स है, तो हमने देखा यहाँ पे टेस्ट नाम का फोल्डर, हम इसके इसके भी अंदर चले गए। अब अगर मैं यहाँ पे पी डब्ल्यू डी लिखता हूँ, प्रिंट वर्किंग डायरेक्टरी लिखता हूँ, तो आप देख सकते हैं ये मेरी करंट लोकेशन है। और बीइंग अ गेस्ट यूजर, अभी मेरे करंट यूजर का नाम है काली, है ना, तो ये इसका होम है, ये इसका घर है। काली नाम का जो फोल्डर है ये इसकी होम लोकेशन मानी जाएगी, इस गेस्ट यूजर की होम लोकेशन जहाँ पे इसका सारा कंटेंट पड़ा है। अब सर हो सकता है आप इसके अंदर डिटेल टू डिटेल फोल्डर्स में जा चुके हैं और आप एकदम से बैक आना चाहते हैं, आप नहीं चाहते कि मैं बार बार C D space dot dot लिखूं, या आप नहीं चाहते कि मैं पूरा एड्रेस लिखूं इस तरीके से C D slash home slash Kali, तो आप क्या कर सकते हैं, यानी ऐसा क्या शॉर्टकट आप यूज ले सकते हैं जिससे आप सीधा अपने घर पे पहुंच जाए, सीधा अपनी होम लोकेशन पे पहुंच जाए। तो सर इसके लिए हम कमांड यूज लेते हैं केवल सी डी। अगर मैं केवल सी डी यहाँ पे लिख के एंटर प्रेस करूंगा तो ये सीधा मुझे मेरी होम लोकेशन पे ले जाएगा, चाहे मैं किसी भी लोकेशन पे बैठा हूँ, चाहे मैं किसी भी फोल्डर में हूँ। तो हमने एंटर प्रेस करा और हम देख सकते हैं यहाँ पे पी डब्ल्यू डी लिख के कि सर हम सीधा अपनी होम लोकेशन पे आ चुके हैं। I believe learners ये कुछ बेसिक शॉर्टकट्स आप सभी को जरूर पसंद आए होंगे, और अगर आप ऐसे ही कुछ और इंटरेस्टिंग शॉर्टकट्स या कुछ और इंटरेस्टिंग लिनक्स कमांड सीखना चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन के जरिए हमें जरूर अपडेट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। उसके अलावा अगर आप में से कोई भी एथिकल हैकिंग, Penetration Testing या बग बाउंटी हंटिंग जैसे एडवांस कोर्सेज में एनरोल होना चाहता है, नीचे डिस्क्रिप्शन में आप सभी को फॉर्म लिंक मिलेगा जिसे फिल करके आप आज ही एनरोल कर सकते हैं अपने फेवरेट कोर्स में, जिसमें आप लाइव जूम क्लासेस के जरिए ट्रेनर से डायरेक्ट इंटरेक्ट कर पाएंगे, अपने एरर्स, अपने डाउट्स रिजॉल्व कर पाएंगे और साइबर सिक्योरिटी के लिए अपना जो करियर पाथ है उसे स्ट्रॉन्ग बना पाएंगे, उसे अच्छा कर पाएंगे। Thanks for watching this video.